पहले हम बना लेते हैं। ये आपका क्या हो गया, ये हो गया ट्रायंगल ए बी सी, ठीक। और यहां पर जो ये जो साइड है, ये जो एंगल है, angle B is equal to ninety degree, और जो ए सी साइड है ये क्या है, ये होती है हाइपोटेन्यूज, ठीक। और बी सी को हमने क्या मान लिया है, परपेंडिकुलर, ठीक। तो ए बी अपने आप क्या हो जाएगा, बेस, ठीक। और पाइथागोरस थ्योरम होती है hypotenuse square is equal to perpendicular square plus base square. तो यहां से h is equal to आ जाएगा under root P square plus B square, ठीक। ये पाइथागोरस थ्योरम होती है, hypotenuse square is equal to perpendicular square plus base square, ठीक। तो हाइपोटेन्यूज हमारा यहां पर क्या है, ए सी, साइड ए सी क्या है, हाइपोटेन्यूज है, ठीक। और परपेंडिकुलर हमारा क्या है, परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर है हमारा बी सी, ठीक है, बी सी हमारा क्या है, परपेंडिकुलर है, ठीक। और बेस हमारी साइड क्या है, ए बी स्क्वायर, ठीक है। तो ये तो सबसे पहले पता होना चाहिए, ये बहुत ज्यादा इस्तेमाल होती है, क्योंकि हमें क्या होता है कि कोई भी राइट एंगल ट्रायंगल अगर हमें गिवन होगा तो उसमें हमें दो साइड गिवन होंगी, और थर्ड इससे पाइथागोरस थ्योरम से थर्ड साइड भी हमारी निकल आएगी, ठीक है। तो ये जो पाइथागोरस थ्योरम का हम यूज करते हैं, ये सारी साइड्स इससे पता चल जाती है, मतलब दो हमें गिवन होती है और एक हमारी अननोन होती है, तो जो हमारा अननोन पोर्शन होता है वो इससे कैलकुलेट होकर के आ जाता है। अब देखिए, अब एक मेथड होता है, कुछ हमारे टर्म्स होते हैं sine, cos, tan, cot, sec, cosec, ठीक है। तो अब देखिए, जो हमारा साइन टर्म होता है उसको हम शॉर्ट फॉर्म में हम क्या लिखते हैं, जो साइन ये जो लिखा है इसको मतलब जो इसका पूरा नाम होता है ये साइन ई, ठीक। और कॉस को हम लिखते हैं कोसाइन, ठीक है। और टेन जो होता है इसको हम लिखते हैं टेंजेंट, ठीक। और शॉर्ट में हम क्या कर देते हैं, शॉर्ट में हम लिख देते हैं टेन, ठीक। और कॉट हमारा होता है कोटेंजेंट, ठीक, बाकी सब कुछ आपको जानने की जरूरत नहीं है क्योंकि जो ट्रिग्नोमेट्रिक हमारे जो रेशियोज जो हमारे आएंगे वो इसी फॉर्मेट में आपको क्वेश्चन में सॉल्व करने के लिए मिलेंगे। ठीक है, और इनकी जो वैल्यूज होती हैं, that means आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है sine theta, sine alpha, cos alpha, cos beta. ठीक, ये मतलब आपका वो है कि आप किसी भी फॉर्म में एंगल को आप ले सकते हैं, थीटा ले सकते हैं, अल्फा ले सकते हैं, बीटा ले सकते हैं, गामा ले सकते हैं, what ever you want. ठीक, अब देखिए, अब इसमें एक मेथड होता है जिससे हम क्या करते हैं कि सारे सारे जो हमारे जो ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज होते हैं उनको हम याद कर सकते हैं। पाकिस्तान भूखा प्यासा, हिंदुस्तान हरा भरा। ठीक, पाकिस्तान भूखा प्यासा, हिंदुस्तान हरा भरा। ठीक, अब देखिए ये, ठीक, इस साइड हमारा होता है साइन, ये होता है हमारा कॉस, ठीक, और ये हमारा क्या हो जाएगा टेन। ठीक, तो अगर इन जनरल ज्यादातर जो एंगल इस्तेमाल होता है वो थीटा ही इस्तेमाल होता है, तो अगर हम साइन थीटा अगर हम लेंगे तो साइन थीटा हमारा क्या हो जाएगा, साइन थीटा हमारा हो जाएगा परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज। ठीक है, अगर हम कॉस थीटा कॉस थीटा की अगर हम बात करें तो कॉस थीटा हमारा क्या हो जाएगा, कॉस थीटा हमारा हो जाएगा बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज। ठीक, बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज। ठीक है, और अगर हम टेन थीटा की अगर हम बात करें, टेन थीटा जो हमारा होगा, टेन थीटा जो हमारा होगा वो क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा परपेंडिकुलर अपॉन बेस। ठीक, अगर हम इस इस ट्रायंगल को अगर हम कंसीडर करें, ये अगर हमारा राइट एंगल ट्रायंगल है, इसको अगर हम कंसीडर करें sine theta cos theta calculate करने के लिए, तो बेसिकली यहां पर आप क्या कर सकते हो, जो परपेंडिकुलर है परपेंडिकुलर की जगह पर आप लिख सकते हो बी सी। ठीक, और जो हमारा हाइपोटेन्यूज है वो क्या है, ए सी। ठीक, तो इसी तरीके से आप क्या कर सकते हो, सारे ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज लिख सकते हो। और साइन कॉस टेन, ठीक, ये जो डिनोमिनेटर के जो टर्म्स होते हैं, डिनोमिनेटर के जो टर्म्स होते हैं, देखिए ये हमारा होता है कॉसेक, सेक, और ये हो जाएगा आपका कॉट। ठीक, तो साइन का जो अपोजिट है, साइन का जो अपोजिट हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा कॉसेक थीटा। तो कॉसेक थीटा आपका हो जाएगा हाइपोटेन्यूज अपॉन परपेंडिकुलर। ठीक है, सेक थीटा आपका क्या हो जाएगा, सेक थीटा आपका हो जाएगा hypotenuse upon hypotenuse upon base हो जाएगा। ठीक है, और जो आपका कॉट थीटा हो जाएगा, कॉट थीटा जो आपका रहेगा वो क्या हो जाएगा, वो आपका हो जाएगा बेस अपॉन परपेंडिकुलर। तो पाकिस्तान भूखा प्यासा हिंदुस्तान हरा भरा, ये कंसेप्ट हमने पढ़ लिया। ठीक है, तो अब देखिए उससे ये हमारा रिजल्ट आ गया। ठीक, जो आपका P B P upon H H B, ठीक, उससे हमें ये रिजल्ट हमें मिल जाएगा। अब देखिए जो हमारा थीटा है, ठीक, कौन सी साइड हमारी परपेंडिकुलर है, कौन सी साइड हमारी बेस है, ये सिर्फ एंगल थीटा ही डिसाइड करेगा। ठीक, तो let suppose इस पोजीशन पर हमने क्या कर रखा है कि इसको अगर हमने थीटा कंसीडर किया हुआ है, ठीक, इसको अगर हमने थीटा कंसीडर किया है तो सिचुएशन हमारी ये होगी। ठीक, लेकिन अगर हम एंगल सी को थीटा अगर हम कंसीडर कर लेते हैं तो देखिए अगर इसको अगर हम एंगल सी को अगर थीटा अगर हम कंसीडर करें तो देखिए जो हमारी साइड ए बी, इसके पहले वाले फिगर में साइड ए बी हमारी क्या थी, साइड ए बी बेस थी, बट लेकिन यहां पर साइड ए बी को एज परपेंडिकुलर ट्रीट किया जाएगा। ठीक, और जो साइड बी सी है इसको हम बेस की तरह ट्रीट करेंगे और हाइपोटेन्यूज में कोई बदलाव नहीं होगा, हाइपोटेन्यूज हमारी फिक्स रहेगी। ठीक है, तो यहां से हम कह सकते हैं side in front of required, ठीक, या इतना लंबा लिखने की बजाय हम ये लिखते हैं side in front of theta परपेंडिकुलर। क्या थीटा के जो सामने वाली जो साइड होती है उसे हम क्या बोलते हैं? परपेंडिकुलर बोलते हैं। अब एक साइड पता चल गई, हाइपोटेन्यूज फिक्स रहती है जिसको हम परपेंडिकुलर मानते हैं, तो जो साइड हमें अननोन होती है वही हमारी बेस हो जाती है। बस side in front of theta is perpendicular, ठीक है। तो थीटा के सामने वाली जो साइड होती है वो क्या होगी? परपेंडिकुलर। और जो परपेंडिकुलर के अलावा हाइपोटेन्यूज हमें पता होती है और उसके अलावा जो तीसरी साइड होती है वो क्या होती है? बेस होती है, ठीक। तो अगर हम इसको एंगल सी को अगर हम थीटा कंसीडर करते हैं, that means angle A C B is equal to theta अगर हम कंसीडर करते हैं, तो यहां पर sine theta, cos theta, tan theta और जो भी ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज है ये हमारे सारे के सारे चेंज हो जाएंगे, ठीक है। तो अब देखिए यहां पर क्या हो जाएगा, sine theta, sine theta is equal to क्या हो जाएगा, ये हमारा परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज, ठीक है, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज ही है। तो अब इसको मैं ये लिखने की बजाय पिछला लेक्चर आप लोग देख चुके हैं तो उसके उसके अकॉर्डिंग मैं क्या लिखूंगा इसे, ए बी अपॉन क्या हो जाएगा ये ए सी, ठीक है। कॉस थीटा, कॉस थीटा के बारे में अगर हम बात करें तो कॉस थीटा इस बार हमारा बेस क्या है, बेस हमारा है बी सी, तो बी सी हमारा बेस है, तो बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज, ठीक, तो ये क्या हो जाएगा बी सी अपॉन ए सी, ठीक है। Tan theta, tan theta, tan theta हमारा क्या हो जाएगा, टेन थीटा हमारा perpendicular upon base, that means A B upon, ठीक, ए बी अपॉन क्या हो जाएगा, ए बी अपॉन हो जाएगा बी सी, ठीक है। और कॉसेक थीटा, कॉसेक थीटा के बारे में अगर हम बात करेंगे तो कॉसेक थीटा हो जाएगा हाइपोटेन्यूज, हाइपोटेन्यूज अपॉन ए बी, ठीक, हाइपोटेन्यूज अपॉन ए बी, ठीक, that means ये क्या हो जाएगा ए सी अपॉन क्या हो जाएगा ए बी। उसी टाइप से हम लिख सकते हैं sec theta, sec theta is equal to क्या हो जाएगा ए सी अपॉन बी सी। और tan theta, tan theta is equal to क्या हो जाएगा, tan theta is equal to हमारा हो जाएगा बी सी अपॉन ए बी, ठीक, ये हो जाएगा। बट अब चाहे आप चाहे आप इस फिगर को कंसीडर करें, चाहे आप इस फिगर को कंसीडर करें, दोनों से ही हमको एक बात हमें और पता चलती है, देखिए साइन थीटा, साइन थीटा हमारा क्या है, B C upon A C, B C upon A C, ठीक। तो एसी अपॉन बीसी को मैं क्या लिख सकता हूं, एसी अपॉन बीसी, ठीक, is equal to मैं लिख सकता हूं, ठीक, एसी अपॉन बीसी, ठीक, सॉरी, ये है हमारा साइन थीटा, ठीक, साइन थीटा हमारा क्या है, बीसी अपॉन क्या है, बीसी अपॉन है एसी, ठीक है। और इसे मैं क्या लिख सकता हूं, sine theta is equal to is equal to और मैं इसे लिख सकता हूं वन अपॉन वन अपॉन क्या हो जाएगा, एसी अपॉन बीसी, ठीक। तो one upon A C upon B C ये क्या है हमारा कॉसेक थीटा, ठीक। तो यहां से ये बात हमें पता चल गई sine theta is equal to क्या हो जाएगा, वन अपॉन कॉसेक थीटा, ठीक है, ठीक। ये हमारा एक फॉर्मूला निकल के आया है, ठीक है। और जो सेक थीटा हो जाएगा हमारे पास, जो सेक थीटा है वो किसका, सॉरी कॉस थीटा, चाहे सेक थीटा बोले या कॉस थीटा बोले, कॉस थीटा सेक थीटा का रेसिप्रोकल होगा और सेक थीटा कॉस थीटा का रेसिप्रोकल होगा। तो cos theta is equal to मैं लिख सकता हूं वन अपॉन क्या, one upon what, one upon sec theta, ठीक है। और tan theta के बारे में अगर हम बात करते हैं तो tan theta is equal to हो जाएगा क्या, वन अपॉन कॉट थीटा, ठीक है। तो ये सारी बातें हमारी ये निकल कर आ जाती। ओके गाइस, तो यहां पर हम क्या करेंगे, थ्री जो बेसिक ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज होती हैं हम उन पर डिस्कशन करेंगे, ठीक है। और उनमें से एक आइडेंटिटी को हम प्रूफ करके भी देखेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले तो भाई राइट एंगल ही बता दे, बना देते हैं, क्योंकि जो भी चर्चा होती है भाई इसमें राइट एंगल पर ही होती है। ए बी सी, ठीक है। तो इसको let suppose हमने कंसीडर करा है थीटा, ठीक है। तो ये एंगल अगर थीटा है तो जो बीसी साइड है वो क्या हो जाएगी, वो परपेंडिकुलर हो जाएगी। एबी साइड क्या हो जाएगी, बेस, और एसी साइड क्या हो जाएगी, हाइपोटेन्यूज, ठीक। तो ये हमारी एक आइडेंटिटी होती है। सबसे पहले हम यही पढ़ते हैं, sine square theta plus cos square theta is equal to what, is equal to वन। ठीक, ये फर्स्ट हो गई। ठीक, ऐसे ही हम क्या करते हैं, दूसरी आइडेंटिटी हम लोग पढ़ते हैं sec square theta is equal to one plus tan square theta. ठीक, ये हो गई हमारी सेकंड। ठीक, और थर्ड जो हम पढ़ेंगे cosec square theta is equal to what, one plus cot square theta. ठीक, ये थ्री आइडेंटिटीज है और थ्री में से हम जो फर्स्ट वाली आइडेंटिटी है उसको हम आपको प्रूफ करके दिखाएंगे। तो देखिए ये sine square theta plus cos square theta, ठीक, इसको हम लेकर के चल रहे हैं और is equal to one. ठीक, ये हमको प्रूफ करना है। तो लेफ्ट हैंड साइड को हम लेकर के चलेंगे और ये है हमारी क्या, sine square theta plus cos square theta. तो ट्रिग्नोमेट्री में अब वही कंसेप्ट, पाकिस्तान भूखा प्यासा हिंदुस्तान हरा भरा। ठीक है, तो साइन हमारा क्या हो जाएगा, साइन कॉस टेन। ठीक, तो साइन थीटा हमारा क्या हो जाएगा, थीटा हमने किसको, एंगल ए को कंसीडर किया है, तो ए के सामने वाली साइड क्या है, बीसी, परपेंडिकुलर क्या है, बीसी परपेंडिकुलर है, तो ये क्या हो जाएगा, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज। ठीक, तो ये क्या हो जाएगा, बीसी अपॉन बीसी अपॉन क्या हो जाएगा, बीसी अपॉन एसी स्क्वायर। ठीक, प्लस कॉस थीटा क्या हो जाएगा, base upon hypotenuse, that means ये क्या हो जाएगा, A B upon A C square. ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा, B C square upon A C square plus A B square upon A C square. ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा B C square plus A B square upon A C square. ठीक है, पाइथागोरस थ्योरम के अकॉर्डिंग हम ये बात जानते हैं कि A C square hypotenuse square is equal to hypotenuse square is equal to हो जाएगा perpendicular square plus base square. ठीक, that means हम ये कह सकते हैं A C square is equal to what, A C square is equal to B C square plus A B square. ठीक, तो अब देखिए यहां पर क्या हो जाएगा, B C square plus A B square, क्या लिख सकते हैं, B C square plus A B square, हम लिख सकते हैं ए सी स्क्वायर, तो ये हो जाएगा A C square upon A C square. ठीक, तो ए सी स्क्वायर से ए सी स्क्वायर हमारा कट जाएगा और ये वैल्यू वन हो जाएगी, जो कि आर एच एस के इक्वल है, और यही हमको क्या करना था, यही हमें प्रूफ करना।
ओके फ्रेंड्स, तो अब देखिए हम लोग क्या करेंगे, जो नब्बे माइनस थीटा के जो एंगल्स होते हैं वो कैसे साइन से कॉस में, कॉस से साइन में चेंज होते हैं, इसके बारे में हम थोड़ा सा हम आपको ब्रीफ डिस्कशन कर रहे हैं। तो जो साइन नब्बे डिग्री माइनस थीटा होता है वो आपका हो जाएगा कॉस थीटा, ठीक है, और cos नब्बे डिग्री माइनस थीटा वो आपका हो जाएगा साइन थीटा, ठीक। Tan नब्बे डिग्री माइनस थीटा ये आपका हो जाएगा cot theta, cot नब्बे डिग्री माइनस थीटा ये आपका हो जाएगा tan theta, ठीक है। अब बात करेंगे cosec नब्बे डिग्री माइनस थीटा, तो ये आपका हो जाएगा सेक थीटा, ठीक है, और sec नब्बे डिग्री माइनस थीटा तो ये आपका क्या हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा कॉसेक थीटा, ठीक है। तो ये बेसिकली फॉर्मूले होते हैं। इसका जो लंबा डिस्कशन है वो बेसिकली आपके लिए जो जब आप क्लास इलेवेंथ में जाएंगे तो उसकी रिक्वायरमेंट होगी, लेकिन क्लास टेंथ आई सी एस ई में जो आपके एम एल अग्रवाल बुक में जो आपके जो क्वेश्चंस दिए हुए हैं, इसमें कुछ क्वेश्चंस ऐसे हैं जो इनके बिना नहीं हो सकते, इन फॉर्मूले के बिना नहीं हो सकते, तो ये फॉर्मूले आपको बस ध्यान में रखने हैं। ओके फ्रेंड्स, तो देखिए ये बेसिकली क्या होती है, स्टैंडर्ड एंगल्स की टेबल होती है, ठीक। तो ये टेबल में जो भी आपकी वैल्यूज हैं उस पे आपको साइन की वैल्यू, कॉस की वैल्यू, टेन की वैल्यू, ये सारी वैल्यूज आपको हमेशा टिप्स पर होनी चाहिए। ये वैल्यूज आपको कैसे याद रखनी है उसका मैं आपको मेथड यहां पर बताने जा रहा हूं। तो देखिए ये साइन है, ऊपर साइन है, साइन के बाद कॉस, कॉस के बाद टेन, टेन के बाद कॉट, सेक के बाद कॉसेक, बस इतना है, ठीक। तो देखिए साइन की वैल्यूज अगर हम कैलकुलेट करेंगे तो साइन की वैल्यूज वैल्यूज लिखने के लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, नंबरिंग कर लेंगे। नंबरिंग कहां से शुरू करेंगे, zero one two three four, ठीक है। और सब में क्या करेंगे, फोर से डिवाइड करेंगे, फिर स्क्वायर रूट ले लेंगे। फोर से डिवाइड करने के बाद हमें क्या करना है, स्क्वायर रूट ले लेना है, ठीक है।
फोर से डिवाइड करके हमने सबसे पहले नंबरिंग कर देंगे, उसके बाद फोर से डिवाइड करने के बाद हम क्या करेंगे, स्क्वायर रूट ले लेंगे, ठीक है। अब देखिए ये square root zero upon four, ठीक, इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी, जीरो आएगी, और under root one by four तो इसकी वैल्यू आ जाएगी वन बाई टू, ठीक, इसकी वैल्यू वन बाई टू, और ये वैल्यू कितनी हो जाएगी, ये वैल्यू हो जाएगी वन बाई रूट टू, ठीक, और ये वैल्यू हो जाएगी रूट थ्री अपॉन टू हो जाएगी, ठीक है, और ये वैल्यू कितनी हो जाएगी, ये वैल्यू वन हो जाएगी, ठीक। अब जब वैल्यूज हम कॉस में लिखेंगे तो जब कॉस में वैल्यूज लिखेंगे तो कॉस में जो वैल्यूज आएंगी वो इधर से इधर की तरफ, इधर से इधर की तरफ शिफ्ट होंगी, यानी कि जो लास्ट में जो वैल्यू है वो फर्स्ट पे आ जाएगी, यानी यहां पर कॉस जीरो की वैल्यू हो जाएगी वन, ठीक। कॉस सिक्सटी की वैल्यू, ठीक, कॉस थर्टी की वैल्यू वो होगी जो साइन सिक्सटी की वैल्यू होगी, ठीक। इधर से हम इधर की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं, ठीक, तो जो सेकंड लास्ट है वो सेकंड पर आ जाएगा, तो ये कितना हो जाएगा, रूट थ्री बाई टू, ठीक है, रूट थ्री बाई टू हो गई ये वैल्यू, ठीक। और बीच वाला जो है वो इंटरमीडिएट है तो वो बीच में ही रहेगा, तो ये क्या हो जाएगा, वन अपॉन रूट टू, ठीक। अब इधर वाली वैल्यू यहां शिफ्ट होगी तो ये कितना हो जाएगा, ये वन बाई टू, और ये कॉस नाइनटी की वैल्यू कितनी हो जाएगी, जीरो, ठीक। ये होता है याद रखने का तरीका, ठीक। अब साइन और कॉस तो आप ऐसे निकाल लोगे, ठीक भाई, जो भी हमने करा साइन, साइन में हमने करा, फिर कॉस की वैल्यूज लिखनी है तो हमने क्या किया, रिवर्स कर दिया, जो लास्ट में था उसे फर्स्ट पे कर दिया, जो जो सेकंड लास्ट में था उसे सेकंड पे कर दिया, और फिर इधर से हम जो फर्स्ट में था उसको हमने लास्ट में कर दिया, और जो सेकंड में था उसको हमने सेकंड लास्ट में कर दिया, ठीक है। अब अगर हम tan चाहिए तो देखिए आप जानते हैं जो tan theta का जो फॉर्मूला होता है, tan theta का फॉर्मूला होता है sine theta upon cos theta, ठीक। अब इसमें क्या स्टैंडर्ड एंगल है, तो अगर मान लीजिए मुझे वैल्यू लिखनी है tan zero की, तो ये बेसिकली क्या हो जाएगा, sine zero upon cos zero, sine zero degree upon cos zero degree, तो cos zero की वैल्यू तो वन हो जाएगी, साइन जीरो की वैल्यू जीरो, तो ये आ जाएगा आपका रिजल्ट जीरो, ठीक है। और इस तरीके से अगर आप डिवाइड करेंगे तो ये one by two upon root three by two, tan thirty अगर लिखेंगे आप, tan thirty degree अगर आप निकालेंगे तो ये क्या हो जाएगा, sine thirty degree divide by cos thirty degree, ठीक। तो ये हो जाएगा one by two divide by root three by two, तो ये टू से टू हमारा कैंसिल हो जाएगी, ये वैल्यू आ जाएगी वन बाई रूट थ्री।
और इसकी वैल्यू हो जाएगी वन, ठीक। उसके बाद आप कर सकते हैं ये हो जाएगा रूट थ्री, ठीक, और ये आपका क्या हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा इनफाइनाइट। अब क्या हो जाएगा, जब कॉट में आएंगे तो वैल्यू लास्ट से फर्स्ट में शिफ्ट होगी, ठीक। ये हो जाएगा इंफिनिटी, ये हो जाएगा रूट थ्री, बीच वाला बीच में, ठीक, ये हो जाएगा वन, ठीक, और ये आपका आ जाएगा वन बाई रूट थ्री, और ये लास्ट में आपका क्या हो जाएगा जीरो, ठीक है। अब देखिए सेक थीटा की वैल्यू, सेक थीटा की वैल्यू अगर हम लिखेंगे तो सेक थीटा बेसिकली होता है वन अपॉन कॉस थीटा, यानी जो भी हमने कॉस थीटा निकाला है हम क्या करेंगे, उसका रेसिप्रोकल कर देंगे, ठीक, उसका जस्ट अपोजिट लिख देंगे। जस्ट अपोजिट लिखेंगे, कॉस जीरो की वैल्यू वन है, वन का रेसिप्रोकल क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा, ठीक। रूट थ्री बाई टू है, इसका रेसिप्रोकल क्या हो जाएगा, टू अपॉन रूट थ्री हो जाएगा, ठीक है। और वन बाई रूट टू का रेसिप्रोकल क्या हो जाएगा, रूट टू हो जाएगा, ठीक। और इसका वन बाई टू का रेसिप्रोकल क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा, ठीक। और जीरो का रेसिप्रोकल क्या हो जाएगा, जीरो का रेसिप्रोकल हो जाएगा इंफिनिटी। अब देखिए आप चाहें तो आप इसको वैसे रिवर्स करते हुए ले सकते हैं, ठीक, यानी कि लास्ट वाला फर्स्ट में, सेकंड लास्ट वाला सेकंड पे, बीच इंटरमीडिएट इंटरमीडिएट, ठीक, मतलब जो बीच में है उसको बीच में रखेंगे, ठीक। या आप ये भी आप कर सकते हैं, sine cosec theta is equal to आपका होता है वन अपॉन साइन थीटा, ठीक, यानी हम क्या कर सकते हैं, साइन थीटा का रेसिप्रोकल भी हम ले सकते हैं। तो ये आपका क्या हो जाएगा, इनफाइनाइट। मैं इसको मैं इधर से इधर शिफ्ट हो रहा हूं, इन्फिनिटी टू रूट टू, और ये आपका क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा टू अपॉन रूट थ्री, और ये आपका हो जाएगा वन, ठीक। ये आपकी टेबल होती है, बहुत ही इंपॉर्टेंट टेबल होती है, और इसकी सारी वैल्यूज आपको याद। की जो क्लास है हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए आज हम लोग ट्रिग्नोमेट्री की अगली एक्सरसाइज पे जाने से पहले आज हम लोग एक कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे जिसका नाम है एड शुगर टू कॉफी। तो देखिए इस कॉन्सेप्ट के हेल्प से हम क्या कर सकते हैं। देखिए अगर जैसे हमारे पास एंगल अगर जीरो डिग्री और नाइंटी डिग्री के बीच में लाई करते हैं, ये बेसिकली स्टैंडर्ड एंगल्स होते हैं, तो हमें याद होते हैं, इनकी वैल्यू हम बड़े आराम से लिख देते हैं। लेकिन अगर वैल्यूज अगर नाइंटी डिग्री से ज्यादा हो, एक सौ अस्सी से ज्यादा हो, और आपकी दो सौ सेवेंटी से ज्यादा हो, तीन सौ साठ से ज्यादा हो, तो फिर हमें सोचना पड़ता है, क्योंकि ये वैल्यूज हमें याद नहीं रहती हैं। तो हमें क्या करना होता है, इन वैल्यूज को एक स्टैंडर्ड फॉर्म में लाना होता है, स्टैंडर्ड फॉर्म में कन्वर्ट करके लाना होता है। हमें उन एंगल को जीरो और नाइंटी के बीच में लाना पड़ता है।
तो देखिए कैसे करते हैं हम इसको। इसके लिए एक प्रॉपर मेथड होता है, प्रॉपर मेथड कह सकते हैं या आप ट्रिक कह सकते हैं। उस ट्रिक का नाम है ऐड शुगर टू कॉफी। अब देखिए ये क्या है, ऐड शुगर टू कॉफी। आप चाहें तो इसको ए एस टी सी भी ले सकते हैं, ए एस टी सी, ठीक, तब भी चलेगा आपका। बट हम ऐड शुगर टू कॉफी इसलिए ले रहे हैं क्योंकि मैंने भी इसी तरीके से इस कंसेप्ट को पढ़ा है और ये थोड़ा सा एक प्रॉपर वर्ड रहता है तो याद रखने में आसानी रहती है। अब जैसे क्या है कि ए एस के बाद अगर आप टी और किसी पर्टिकुलर अल्फाबेट में अगर आप कंफ्यूज हो गए तो फिर वो प्रॉब्लम करता है। But add sugar to coffee, coffee में शुगर ऐड करो, ये चीज जल्दी भूलती नहीं है। तो अब यहां पर अगर हम बात करेंगे तो यहां पर हमको मतलब है ऐड के ए से, और यहां पर हमें शुगर के एस से मतलब है, और यहां पर टी ओ के टी से मतलब है, और यहां पर कॉफी के सी से मतलब है। अब देखिए यहां पर ए का मतलब क्या है, ए का मतलब है ऑल पॉजिटिव, यानी जितने भी हमारे ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज अगर इस रीजन में लाई करेंगे तो उनको उनका जो साइन होगा वो ऑलवेज कैसा होगा, पॉजिटिव होगा। अब देखिए ये जो आपका रीजन होता है ये जीरो डिग्री और नाइंटी डिग्री पे लाई करता है। इसमें जो एंगल होगा, इस रीजन में जो भी एंगल होगा वो हमारा जीरो डिग्री और नाइंटी डिग्री के बीच में ही लाई करेगा। और इसको मैं कहता हूं फर्स्ट क्वाड्रेंट। ये क्वाड्रेंट हम हम कोऑर्डिनेट में भी डील करते हैं और यहां पर हम ट्रिग्नोमेट्री में भी डील कर रहे हैं, और दोनों में ही सेम है, कोई फर्क नहीं है। तो अगर हम यहां पर अगर हम बात करें तो ये आपका है फर्स्ट क्वाड्रेंट और ये जीरो डिग्री और नाइंटी डिग्री के बीच में लाई करता है। और नाइंटी डिग्री को मैं ये भी कह सकता हूं कि ये क्या हो जाएगा, पाई बाई टू हो सकता है। और ये जो आपका रीजन है ये आपका नाइंटी डिग्री से नाइंटी डिग्री से आपका क्या हो जाएगा, एक सौ अस्सी डिग्री, और बच्चों मैं इसे कह सकता हूं पाई, ठीक है, ये आपका पाई हो जाएगा। और यहां पर क्या हो जाएगा, ये जो आपका हो जाएगा ये आपका पाई से यानी एक सौ अस्सी डिग्री से, ये सारे ही ये सारे ही जो आपके एंगल होते हैं ये कितने होते हैं, ये राइट एंगल होते हैं, सारे नब्बे डिग्री होते हैं। तो अगर हमें एक्सट्रीम वैल्यू चाहिए, अगर मान लीजिए एक्सट्रीम वैल्यू चाहिए, अगर हमें एक्सिस पे वैल्यू चाहिए तो हम क्या करेंगे, हम नब्बे ऐड कर देंगे। तो देखिए ये यहां पर एक सौ अस्सी डिग्री है, मुझे यहां पर वैल्यू चाहिए तो मैं एक सौ अस्सी में नब्बे ऐड कर दूंगा तो ये कितना हो जाएगा, ये आपका दो सौ सेवेंटी हो जाएगा। और पाई के टर्म्स में हो जाएगा थ्री पाई बाई टू, और ये आपका हो जाएगा दो सौ सेवेंटी डिग्री। और वापस आप आओगे तो ये आपका जीरो डिग्री है, और पाई में लिखोगे तो ये आपका टू पाई हो जाएगा और ये आपका थ्री सिक्सटी डिग्री, या आप इसे कह सकते हो पाई। ठीक, यहां से हमने स्टार्ट किया था, बट हम यहां पर से यहां तक अगर हम चल के आए तो ये पूरा एक सर्कल सर्कुलर पाथ में घूम गया, तो ये कितना हो गया, ये आपका एक कंप्लीट एंगल बन गया हमारा। और जो कंप्लीट एंगल होता है वो आपका कितना होता है, थ्री सिक्सटी डिग्री होता है। ठीक है, तो ये तो जो भी बातें थी, मैंने बातें जो भी मैंने की ये मैंने उसके बेसिस पे की है, साइन के बेसिस पे की है और आपके क्वाड्रेंट के बेसिस पे की है। और अब हम लोग चलते हैं ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज पे। तो मैं बता देता हूं, ये आपका फर्स्ट क्वाड्रेंट है, ये आपका सेकंड क्वाड्रेंट है, यहां आपका थर्ड क्वाड्रेंट है और यहां पर आपका फोर्थ क्वाड्रेंट है। तो अब देखिए यहां पर एड के ए से मतलब है ऑल पॉजिटिव, और यहां पर शुगर के एस से मतलब है साइन पॉजिटिव। आपका जो साइन होगा वो पॉजिटिव होगा, और बच्चों साइन पॉजिटिव होगा तो साइन का रेसिप्रोकल भी पॉजिटिव होगा, यानी साइन पॉजिटिव है तो कॉसेक भी पॉजिटिव होगा। कॉसेक भी आपका क्या हो जाएगा, कॉसेक भी आपका पॉजिटिव हो जाएगा। और यहां पर बच्चों क्या होगा, यहां पर आपका टेन पॉजिटिव होगा, और टेन अगर पॉजिटिव है तो टेन का रेसिप्रोकल भी पॉजिटिव होगा, यानी कॉट भी पॉजिटिव होगा। और यहां पर बच्चों, यहां पर लास्ट में आपका कॉफी, कॉफी का सी हमारा रिप्रेजेंट करता है कि ये कॉस पॉजिटिव होगा। तो बच्चों कॉस अगर पॉजिटिव होगा तो कॉस का भी रेसिप्रोकल क्या होता है, कॉस का रेसिप्रोकल होता है सेक, सेक होता है। तो यहां पर सेक भी हमारा क्या हो जाएगा, सेक हमारा पॉजिटिव होगा। अब ये कुछ भी हो सकता है, आपका सेक थीटा आप ले सकते हो, सेक ए ले सकते हो, सेक अल्फा ले सकते हो, एंगल तो आप कुछ भी मान सकते हो अपनी तरफ से।
तो चलिए बच्चों, यहां पर जो एंगल होगा जीरो डिग्री और नाइंटी डिग्री के बीच में होगा, तो ये आपका क्या हो जाएगा नाइंटी डिग्री माइनस थीटा। तो यहां पर अगर हम लेंगे sine sine ninety degree minus theta, तो ये आपका क्या हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा cos theta. Cos ninety degree minus theta, तो ये आपका क्या हो जाएगा साइन थीटा। और यहां पर बच्चों हो जाएगा tan ninety degree minus theta, तो ये आपका क्या हो जाएगा कॉट थीटा। और ये हो जाएगा आपका cot ninety degree minus theta, तो ये आपका हो जाएगा टेन थीटा। अब हम लोग लिखेंगे sec ninety degree minus theta, तो ये आपका क्या हो जाएगा कॉसेक थीटा। और यहां पर cosec ninety degree minus theta, ये आपका बच्चों क्या हो जाएगा सेक थीटा। ठीक है, अब हम लोग आते हैं सेकंड क्वाड्रेंट में। तो सेकंड क्वाड्रेंट में जो एंगल होगा वो नाइंटी डिग्री और एक सौ अस्सी डिग्री के बीच में लाई करेगा। तो मैं इसे नाइंटी डिग्री प्लस थीटा भी लिख सकता हूं और एक सौ अस्सी डिग्री माइनस थीटा भी लिख सकता हूं। तो ये आपका क्या हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा साइन, थोड़ा और दूर लिख लेते हैं इसे, sine ninety degree plus theta, तो ये आपका क्या हो जाएगा। अब देखिए शुगर, तो यानी यहां पर साइन पॉजिटिव होगा, तो sine ninety degree plus theta, तो साइन जो होगा हमारा पॉजिटिव होगा, तो ये क्या हो जाएगा कन्वर्जन तो होगा, साइन बदलेगा कॉस में, लेकिन साइन पॉजिटिव रहेगा, ये आपका क्या हो जाएगा कॉस थीटा। और ये आपका क्या हो जाएगा cos ninety degree plus theta, यहां पर भी कन्वर्जन होगा, कॉस से साइन में कन्वर्जन होगा, बट लेकिन जो आएगा आपका वो क्या होगा, वो नेगेटिव आएगा, तो ये आपका क्या हो जाएगा माइनस साइन थीटा। और यहां पर हो जाएगा बच्चों tan ninety degree plus theta, तो ये आपका हो जाएगा minus cot theta, cot ninety degree plus theta, ये आपका हो जाएगा माइनस टेन थीटा। और यहां पर हो जाएगा sec ninety degree plus theta, ये आपका क्या हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा माइनस कॉसेक थीटा। और यहां पर क्या हो जाएगा cosec ninety degree plus theta, तो ये आपका क्या हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा सेक थीटा। बच्चों बहुत कायदे से ध्यान रखना है कि अगर साइन पॉजिटिव है तो हमारा कॉसेक भी पॉजिटिव होगा, इसलिए कॉसेक नाइंटी प्लस थीटा में कन्वर्जन तो होगा, लेकिन कॉसेक जो हमारा आएगा वो आपका क्या आएगा, वो पॉजिटिव आएगा।
अब हम लोग चलते हैं एक सौ अस्सी डिग्री प्लस थीटा। तो देखिए जब भी हम एक सौ अस्सी डिग्री प्लस थीटा में जाते हैं, एक सौ अस्सी डिग्री प्लस थीटा की तरफ जाते हैं, तो हमारा साइन का साइन ही बना रहता है, कॉस का कॉस ही बना रहता है, टेन का टेन ही बना रहता है, कॉट का कॉट ही बना रहता है। मतलब क्या होता है, जो चेंज होता है, जो हमारा साइन है वो आपका कॉस में जो कन्वर्ट होता है, कॉस आपका साइन में कन्वर्ट होता है, वो यहां पर एक सौ अस्सी डिग्री प्लस थीटा में नहीं होता है। तो यहां पर मैं लिखूंगा ये आपका क्या हो जाएगा, sine one eighty degree plus theta. तो ये आपका क्या हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा, अब यहां पर क्या पॉजिटिव होगा, यहां पर टेन पॉजिटिव होगा, तो टेन पॉजिटिव रखना है, बाकी सारे हमारे क्या होंगे, नेगेटिव होंगे। तो ये आपका माइनस साइन थीटा, यहां पर साइन का साइन ही बना रहेगा, और ये आपका cos one eighty degree plus theta, तो ये आपका क्या हो जाएगा, ये आपका माइनस कॉस थीटा, और यहां पर tan one eighty degree plus theta, तो ये आपका क्या हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा tan theta. Cot one eighty degree plus theta, तो ये आपका क्या हो जाएगा, ये भी आपका कॉट थीटा ही हो जाएगा, और आपका sec one eighty degree plus theta, ये आपका क्या हो जाएगा, माइनस सेक थीटा, और ये आपका cosec one eighty degree plus theta, तो ये आपका क्या हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा कॉसेक थीटा। ठीक है, अब हम चलते हैं फोर्थ क्वाड्रेंट में। तो फोर्थ क्वाड्रेंट का जो एंगल है उसे हम लिख सकते हैं two seventy degree plus theta और three sixty degree minus theta. जब हम two seventy degree plus theta करेंगे तो साइन से कॉस में कन्वर्जन होगा, लेकिन अगर three sixty degree minus theta करेंगे तो हमें कोई भी कन्वर्जन नहीं मिलेगा। ठीक है, साइन का साइन ही बना रहेगा, कॉस का कॉस ही बना रहेगा। अब बच्चों इसके हम थोड़ा ऊपर जाकर के देखते हैं, तो ये जो आपका है इसी को मैं एक और फॉर्म में भी लिख सकता हूं। तो देखिए ये आपका sine ninety degree plus theta है, तो मैं यहां पर sine one eighty degree minus theta, जब मैं क्वेश्चन में कराऊंगा इससे रिलेटेड मैं आपको एक एग्जांपल कराऊंगा, तो मैं one eighty degree minus theta से भी उसकी वैल्यू निकाल के बताऊंगा और one eighty degree minus theta से भी निकाल करके बताऊंगा और नाइंटी प्लस थीटा से भी निकाल करके मैं बताऊंगा आपको। तो ये one eighty degree minus theta ये आपका बच्चों रहेगा साइन थीटा ही रहेगा, Cos one eighty degree minus theta, ये आपका माइनस कॉस थीटा, और ये आपका tan one eighty degree minus theta, तो ये आपका माइनस टेन थीटा, और ये आपका cot one eighty degree minus theta, तो ये आपका क्या हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा माइनस कॉट थीटा, ठीक है। और यहां पर sec one eighty degree minus theta, तो ये आपका क्या हो जाएगा, माइनस सेक थीटा, और ये cosec one eighty degree minus theta. तो यहां पर भी बच्चों क्या करना है कि साइन और कॉसेक हमें दोनों पॉजिटिव रखने हैं, बाकी सारे हमारे जितने भी होंगे वो क्या होंगे, वो नेगेटिव होंगे। तो ये आपका क्या हो जाएगा, कॉसेक थीटा हो जाएगा, बट कोई कन्वर्जन नहीं होगा, कॉसेक से सेक में कन्वर्जन नहीं होगा। अब देखिए इसे भी मैं two seventy degree minus theta, two seventy degree minus theta में लिख सकता हूं, लेकिन उसको लिखने की जरूरत हमें नहीं है। आप ऐसे अगर टर्म्स अगर लिखने रहे लिखने लगेंगे तो आप देख ही चुके हैं कि यहाँ पर बोर्ड जो है वो आधे से ज्यादा भर चुका है। तो कितना बोर्ड भरना है, हमें एग्जाम में बोर्ड थोड़ी ना भरना है, हमें एग्जाम में कॉन्सेप्ट को सीखना है, कॉन्सेप्ट को स्टडी करना है। तो इसके लिए मैं आपको बाद में बेहतरीन एक तरीका बताऊंगा जिससे कि आप किसी भी कन्वर्जन पर आप जा सकते हैं। तो अब देखिए मैं अब यहां पर ले रहा हूं three sixty degree minus theta, ठीक है। Two seventy degree plus theta भी ले सकते हैं, लेकिन मैं three sixty degree minus theta ले रहा हूं, ठीक है। उस लास्ट में मैं आपको बेहतरीन मेथड बताऊंगा जिससे कि आप सारी की सारी वैल्यूज आप उस फॉर्मूले को अप्लाई करके आप कर सकते हो। चलिए देखते हैं। तो ये आपका sine three sixty degree minus theta, तो ये बच्चों क्या हो जाएगा, three sixty degree minus theta, तो इसमें कोई कन्वर्जन नहीं होगा, बट यहां पर केवल और केवल कॉस पॉजिटिव होगा। कॉस पॉजिटिव होगा तो उसका रेसिप्रोकल सेक भी पॉजिटिव होगा। तो ये क्या हो जाएगा, sine three sixty degree minus theta, तो ये क्या हो जाएगा, sine theta minus sine theta sorry, ठीक है। और ये आपका cos three sixty degree minus theta, तो ये आपका क्या हो जाएगा, कॉस थीटा, और यहां पर tan three sixty degree minus theta, तो ये आपका क्या हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा माइनस टेन थीटा, और ये हो जाएगा cot three sixty degree minus theta is equal to, और यहां पर आपका ये भी हो जाएगा माइनस कॉट थीटा, ठीक है। और टेन कॉट टेन कॉट, और यहां पर क्या हो जाएगा, सेक three sixty degree minus theta, तो देखिए ये आपका क्या होगा, पॉजिटिव होगा, ये आपका हो जाएगा सेक थीटा। और यहां पर क्या हो जाएगा, cosec cosec three sixty degree minus theta, तो ये आपका क्या हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा माइनस कॉसेक थीटा, ठीक है। तो ये माइनस कॉसेक थीटा हो जाएगा, ठीक है, यहां पर ये आपका माइनस आ जाएगा। तो चलिए देखिए एक सौ अस्सी प्लस थीटा का जो कन्वर्जन है उसे हम दो सौ सत्तर माइनस थीटा से भी देख लेते हैं, क्योंकि पहले यहां पर नहीं किया था क्योंकि स्पेस का थोड़ा सा प्रॉब्लम हो गया था। तो चलिए इसे मैं लिख सकता हूं sine two seventy degree minus theta, लेकिन बच्चों यहां पर आप, आपका कन्वर्जन होगा तो साइन है तो साइन है तो क्या हो जाएगा, साइन है, है तो आपका ये हो जाएगा कॉस, बट यहां पर टेन और कॉट पॉजिटिव होंगे, होंगे तो ये आपका क्या हो जाएगा, नेगेटिव, तो ये आपका minus cos theta, cos two seventy degree minus theta, तो ये आपका हो जाएगा minus sine theta, tan two seventy degree minus theta, तो ये बच्चों आपका हो जाएगा कॉट थीटा, ये आपका पॉजिटिव ही रहेगा, और cot two seventy degree minus theta, तो ये भी आपका क्या होगा, पॉजिटिव होगा, ये आपका टेन थीटा होगा। और यहां पर sec two seventy degree minus theta, तो ये आपका कितना हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा sec two seventy degree minus theta, ये आपका हो जाएगा माइनस कॉसेक थीटा, और cosec two seventy degree minus theta, ये आपका क्या हो जाएगा, माइनस सेक थीटा। तो प्लीज मेक श्योर इतना आप लोग नोट डाउन कर लीजिए पहले। तो चलिए अब हम इसी कॉन्सेप्ट पे आगे बढ़ते हैं और देखिए अब जो हम पढ़ने वाले हैं तो एड शुगर टू कॉफी जो हमने पढ़ा है उसमें जो एक सौ अस्सी plus theta, ninety plus theta, ninety minus theta, ये सब जो भी हम लोग पढ़ते हैं, अगर मान लीजिए किसी बहुत बड़े एंगल की वैल्यू अगर हमें कैलकुलेट करनी हो, उसका साइन निकालना हो, उसका कॉस निकालना हो, टेन निकालना हो, तो उसके लिए एक मेथड होता है कि ninety into n plus minus theta, इसके लिए आपका मेथड हो सकता है। अब यहां पर आपका ये sine, cos, tan, cot, sec, cosec, आप कुछ भी वैल्यू आप निकाल सकते हैं। तो अगर n अगर आपका इवन है तो जो आपका साइन है वो आपका साइन ही बना रहेगा, उसमें कोई आपका चेंज नहीं होगा। प्लस और माइनस आपका क्वाड्रेंट डिसाइड करेगा कि किस क्वाड्रेंट में है तो इसकी वैल्यू प्लस होगी और किस क्वाड्रेंट की वजह से इसकी वैल्यू माइनस में होगी। तो देखिए साइन अगर है तो ये आपका साइन ही बना रहेगा, कॉस है तो कॉस ही बना रहेगा, और टेन है तो आपका टेन ही बना रहेगा। मतलब इसमें कहने का ये है कि अगर n अगर इवन है, अगर आपका अगर n आपका इवन है तो अगर एंगल है तो जो हम कैलकुलेट कर रहे हैं उसी में आपका एंगल बना रहता है। अगर साइन कैलकुलेट कर रहे हैं तो आपका L H S R H S दोनों तरफ आपका साइन ही बना रहेगा। अगर n अगर आपका ऑड है तो जैसे नब्बे माइनस थीटा और नब्बे प्लस थीटा में जैसे हम करते थे तो होता क्या था कि जो आपका साइन होता था वो आपका कॉस में कन्वर्ट हो जाता था, कॉस आपका टेन में कन्वर्ट हो जाता था और और आपका कॉसेक आपका सेक में कन्वर्ट हो जाता था। इस तरीके से आपका कन्वर्जन होता रहता था। लेकिन अगर यहां पर ऑड है, अगर n की वैल्यू अगर ऑड नंबर है तो आपका कन्वर्जन होगा, अगर इवन है तो कोई कन्वर्जन नहीं होगा। एग्जाम्पल के लिए देख लीजिए, आपका जो साइन होगा वो आपका कॉस में कन्वर्ट हो जाएगा, कॉस आपका साइन में कन्वर्ट होगा और आपका टेन आपका कॉट में कन्वर्ट होगा। बाकी आपके जो भी कन्वर्जन्स हैं वो आपके इसी तरीके से आपके चलते रहेंगे। चलिए अब इसी पर बेस्ड हम कुछ प्रॉब्लम्स हम करेंगे, एक दो प्रॉब्लम्स हम करेंगे तो उससे क्या होगा, जो भी हमने कंसेप्ट पढ़ा है उसका एप्लीकेशन हो जाएगा। फिर हम लोग आ जाएंगे अपनी एक्सरसाइज पे। तो चलिए अब एग्जाम्पल के तौर पे क्वेश्चन कर लेते हैं। तो अब हमें देखिए ऑल ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज हमें फाइंड आउट करने हैं, ये एंगल एक सौ बीस डिग्री पर और एंगल दो सौ दस डिग्री पर। तो सबसे पहले हमें देखना जरूरी है कि आपका जो एक सौ बीस डिग्री जो एंगल है वो कहां लाई करेगा, वो कहां आएगा एक सौ बीस डिग्री का एंगल। तो आप जानते हैं ये आपका जीरो और ये आपका नब्बे डिग्री, नब्बे डिग्री या पाई बाई टू, और ये आपका एक सौ अस्सी डिग्री या पाई। तो जो आपका एक सौ बीस डिग्री लाई करेगा वो कहां आएगा, वो नब्बे डिग्री और एक सौ अस्सी डिग्री के बीच में लाई करेगा। तो नब्बे डिग्री और एक सौ अस्सी डिग्री के बीच में कौन सा क्वाड्रेंट होगा, सेकेंड क्वाड्रेंट होगा। और बच्चों सेकेंड क्वाड्रेंट में हमें पता है क्या पॉजिटिव होता है, यहां पर आपका साइन पॉजिटिव होगा और कॉसेक पॉजिटिव होगा, ठीक है, साइन और कॉसेक पॉजिटिव होगा। अब हम इनकी जो वैल्यूज हैं वो नब्बे प्लस थीटा करके भी निकालेंगे और एक सौ अस्सी माइनस थीटा करके भी निकालेंगे। तो देखिए आप यहां पर फर्स्ट पार्ट को सॉल्व कर रहे हैं, ये आपका है एंगल एक सौ बीस डिग्री, तो हमें चाहिए एक सौ बीस डिग्री की, तो साइन एक सौ बीस डिग्री अगर हम निकालेंगे तो ये आपका क्या हो जाएगा, इसे मैं लिख सकता हूं sine ninety degree plus thirty degree. तो बच्चों साइन नाइंटी प्लस थीटा क्या होगा, cos theta, positive cos theta. ध्यान रखिए यहां पर साइन और कॉसेक आपके क्या होंगे, पॉजिटिव होंगे। तो ये आपका हो जाएगा कॉस थर्टी डिग्री, तो ये आपका कितना हो जाएगा रूट थ्री बाई टू। ये आपको मिल गया एक आंसर, ठीक है। अब साइन तो हमने निकाल लिया, लेकिन हमें सारे चाहिए, तो अब हम निकालेंगे कॉस एक सौ बीस डिग्री। तो इसे भी हम नाइंटी प्लस थीटा करके निकालेंगे अगर, तो ये आपका क्या हो जाएगा cos ninety degree plus thirty degree. तो कॉस नाइंटी प्लस थीटा क्या हो जाएगा, माइनस साइन थीटा, तो ये माइनस साइन थर्टी डिग्री, तो ये आपका क्या हो जाएगा माइनस वन अपॉन टू। तो ये माइनस वन अपॉन टू आपका क्या हो गया, ये आंसर हो गया। अब अब हम आगे बढ़ते हैं साइन कॉस, तो अब आपका क्या हो जाएगा, अब आपका आएगा टेन, तो ये आपका टेन वन ट्वेंटी डिग्री। तो टेन वन ट्वेंटी डिग्री को मैं क्या लिखूंगा, tan ninety degree plus thirty degree. तो ninety plus theta, tan ninety plus theta क्या होता है, माइनस कॉट थीटा। तो ये आपका क्या हो जाएगा, माइनस कॉट थर्टी डिग्री। और बच्चों कॉट थर्टी की जो वैल्यू होती वो क्या होती, वो होती रूट थ्री। तो ये आपका क्या हो जाएगा, माइनस रूट थ्री। आगे बढ़ते हैं बच्चों, अब हम निकालेंगे कॉट, कॉट वन ट्वेंटी degree. तो ये आपका क्या हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा cot ninety degree plus thirty degree. तो ये आपका क्या हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा, ये आपका कॉट नाइंटी प्लस थीटा क्या हो जाएगा, माइनस टेन थीटा। तो ये आपका माइनस टेन थर्टी डिग्री, तो ये आपका क्या हो जाएगा, minus one upon root three. अब कॉट के बाद हम क्या करेंगे, कॉसेक, सेक कर लेते हैं पहले।
sec one twenty degree, तो ये आपका क्या हो जाएगा sec ninety degree plus thirty degree, तो sec ninety plus thirty, sec ninety plus theta क्या हो जाएगा माइनस कॉसेक थीटा, तो ये आपका क्या हो जाएगा माइनस कॉसेक थर्टी डिग्री। तो तो कॉसेक थर्टी की वैल्यू कितनी हो जाएगी टू हो जाएगी, तो ये आपका कितना आ जाएगा माइनस टू आ जाएगा। अब हम निकालेंगे कॉसेक वन ट्वेंटी डिग्री, तो कॉसेक वन ट्वेंटी अगर निकालेंगे तो ये आपका क्या हो जाएगा cosec ninety degree plus thirty degree, तो ये आपका क्या हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा कॉसेक नाइंटी प्लस थीटा आपका हो जाएगा minus sorry cosec ninety plus theta आपका हो जाएगा सेक थीटा, तो ये आपका सेक थर्टी डिग्री। तो सेक थर्टी की जो वैल्यू होती है वो बच्चों कितनी होती है, वो बच्चों होती है टू अपॉन रूट थ्री। तो अब ये तो हमने क्या कर लिया, ये हमने नाइंटी प्लस थीटा करके करा है। अब हम लोग इसी प्रॉब्लम को हम क्या करेंगे एक सौ अस्सी डिग्री माइनस थीटा से करेंगे, तो जो आपको कंसेप्ट है वो आपका पूरी तरीके से क्लियर हो जाएगा और आपके एक्सरसाइज के भी ज्यादातर जो सवाल होंगे वो आपके लग जाएंगे। तो चलिए इसी में आगे बढ़ते हैं। अब देखिए जो एंगल एक सौ बीस डिग्री को जो हम सॉल्व कर रहे थे तो हमने नाइंटी प्लस थीटा करके सॉल्व किया था, अब हम इसे एक सौ अस्सी माइनस थीटा से सॉल्व करेंगे। तो देखिए अगर एक सौ बीस डिग्री को अगर हम एक सौ अस्सी माइनस थीटा के फॉर्म में लिखेंगे, मान लीजिए हमें चाहिए साइन एक सौ बीस डिग्री, तो हम क्या करेंगे, इसे हम लिख लेंगे sine one eighty degree minus sixty degree. तो साइन एक सौ अस्सी माइनस थीटा आपका होता है साइन थीटा, तो ये आपका क्या हो जाएगा साइन सिक्सटी ही हो जाएगा, और ये आपका क्या हो जाएगा रूट थ्री बाई टू, और आपका कॉस वन ट्वेंटी डिग्री, तो ये आपका हो जाएगा cos one eighty degree minus sixty degree. तो cos one eighty minus theta ये आपका क्या हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा माइनस कॉस थीटा, तो ये आपका क्या हो जाएगा माइनस कॉस सिक्सटी डिग्री, तो ये आपका क्या हो जाएगा माइनस वन बाई टू। तो ये दोनों जो बच्चों आपको मिले हैं ये आपके आंसर्स हैं। और अब करेंगे हम लोग टेन वन ट्वेंटी डिग्री, तो इसे मैं लिखूंगा tan one eighty degree minus sixty degree, तो ये आपका क्या हो जाएगा माइनस टेन सिक्सटी डिग्री, तो ये आपका हो जाएगा माइनस रूट थ्री।
अब देखिए इसी में आगे बढ़ते हैं तो ये आपका क्या हो जाएगा, कॉट एक सौ बीस डिग्री चाहिए, तो मैं इसे एक सौ अस्सी माइनस थीटा के फॉर्म में अगर लिखूंगा तो ये मैं लिखूंगा cot एक सौ अस्सी डिग्री माइनस सिक्सटी डिग्री। तो कॉट एक सौ अस्सी माइनस थीटा बच्चों होता है माइनस कॉट थीटा, तो ये क्या हो जाएगा माइनस कॉट सिक्सटी। और कॉट सिक्सटी की जो वैल्यू होती है वो कितनी होती है बच्चों, वन बाई रूट थ्री, तो ये हो जाएगा minus one upon root three. और कॉट के बाद आपका आएगा सेक वन ट्वेंटी डिग्री, और ये आपका कितना हो जाएगा, ये आपका sec one eighty degree minus sixty degree. तो sec one eighty minus theta, one eighty minus theta आपका क्या हो जाएगा, one eighty minus sec one eighty minus theta आपका हो जाएगा, ये हो जाएगा माइनस सेक थीटा, तो ये माइनस सेक सिक्सटी। तो सेक सिक्सटी की वैल्यू जो होगी वो क्या हो जाएगी, वो हो जाएगी टू अपॉन रूट थ्री। तो ये आपका कितना हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा minus two upon root three. ठीक है, आ, नहीं बच्चों, एक्चुअली में कॉस सिक्सटी की जो वैल्यू होती है वो वन बाई टू होती है, तो सेक सिक्सटी की जो वैल्यू होगी वो टू होगी, तो ये आपका बन जाएगा माइनस टू। ठीक है, तो ये आपका माइनस टू आ जाएगा। ठीक है, आप देखिए कॉसेक वन ट्वेंटी डिग्री, तो ये आपका क्या हो जाएगा cosec one eighty degree minus sixty degree, तो ये आपको क्या मिल जाएगा, ये आपका cosec one eighty minus theta आपका क्या हो जाएगा कॉसेक थीटा, तो ये आपका कॉसेक सिक्सटी डिग्री। और बच्चों कॉसेक सिक्सटी डिग्री की जो वैल्यू होती है वो होती है टू अपॉन रूट थ्री, तो ये आपका इस तरीके से आ जाएगा। ठीक है, तो अभी हम लोगों ने वन ट्वेंटी डिग्री एंगल के लिए सॉल्व किया। आगे हम लोग का जो सेकंड पार्ट है उसमें हम लोग टू हंड्रेड टेन डिग्री के लिए सॉल्व करेंगे। तब तक आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और या अपनी नोटबुक में नोट डाउन कर लीजिए। ओके, तो इसका सेकंड पार्ट अगर हम देखें तो अगर सेकंड पार्ट में देखें तो आपका जो एंगल है वो टू हंड्रेड टेन डिग्री, तो आपका टू हंड्रेड टेन डिग्री आपका कहां लाई करेगा। देखिए यहां तक आपका क्या हो गया, वन एट्टी डिग्री हो गया। थोड़ा इसमें और अगर आगे चलेंगे तो टू हंड्रेड टेन डिग्री आपका यहां पर आएगा, आपका थर्ड क्वाड्रेंट में लाई करेगा। ठीक है, तो थर्ड क्वाड्रेंट में बात करें तो आपके टेन और कॉट क्या होते हैं, आपके पॉजिटिव होते हैं।
तो अब इसी क्वेश्चन को हम हम एक सौ अस्सी प्लस थीटा से भी करेंगे और दो सौ सत्तर माइनस थीटा से भी करेंगे। तो देखिए, अब देखिए साइन दो सौ दस डिग्री है, तो इसे बच्चों मैं लिख सकता हूं साइन एक सौ अस्सी प्लस थीटा के फॉर्म में लिखूंगा तो एक सौ अस्सी डिग्री प्लस तीस डिग्री, तो साइन एक सौ अस्सी प्लस थीटा क्या हो जाएगा, माइनस साइन थीटा, तो माइनस साइन थर्टी डिग्री, तो ये आपका हो जाएगा माइनस वन बाई टू। ठीक है, अब cos cos two hundred ten degree, तो ये आपका क्या हो जाएगा, cos one eighty degree plus thirty degree, तो ये आपका क्या हो जाएगा, cos one eighty plus theta, तो ये आपका क्या हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा माइनस कॉस थीटा, तो ये बच्चों वैल्यू हो जाएगी minus root three by two. ठीक है, अब बात करेंगे हम tan two hundred ten degree की, तो ये आपका क्या हो जाएगा, tan one eighty degree plus thirty degree, तो tan one eighty plus theta, tan one eighty plus theta क्या हो जाएगा आपका, टेन थीटा होगा, तो ये आपका हो जाएगा टेन थर्टी डिग्री, तो टेन थर्टी डिग्री की वैल्यू क्या हो जाएगी, टेन थर्टी डिग्री की value one upon root three आ जाएगी। तो ये आपके आंसर्स हैं। अब देखिए आगे बढ़ते हैं इसी में, तो कहां तक हो गया, टेन तक हो गया। तो कॉट की बात करेंगे तो कॉट दो सौ दस डिग्री, तो इसे मैं लिख सकता हूं cot one eighty degree plus thirty degree, तो cot one eighty plus theta ये आपका क्या होगा, ये आपका कॉट थीटा होगा, तो कॉट थर्टी डिग्री, तो बच्चों इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, इसकी वैल्यू रूट थ्री हो जाएगी। और अब कॉट के बारे में बात करेंगे तो कॉट की बात करेंगे, अब आपका आएगा कॉट के बाद सेक, सेक दो सौ दस डिग्री, तो सेक दो सौ दस डिग्री आपका क्या हो जाएगा, sec one eighty degree plus thirty degree, तो sec one eighty plus theta, sec one eighty plus theta आपका क्या हो जाएगा, आपका हो जाएगा माइनस सेक थीटा, तो ये आपका माइनस सेक थर्टी डिग्री। तो सेक थर्टी की वैल्यू क्या होगी, सेक थर्टी की वैल्यू होती है two upon root three, but यहां पर माइनस है तो ये आपका क्या हो जाएगा, minus two upon root three हो जाएगा। ठीक है, अब देखिए, अब बात करेंगे कॉसेक की। तो cosec one eighty degree, cosec one eighty degree plus thirty degree, तो ये बच्चों कितना हो जाएगा, cosec one eighty plus theta क्या हो जाएगा, माइनस कॉसेक थीटा, तो माइनस कॉसेक थर्टी डिग्री, तो ये बच्चों वैल्यू क्या हो जाएगी, ये वैल्यू हो जाएगी माइनस टू। ठीक है, तो ये जितने भी आपके ब्लू और रेड से मार्क हैं ये आपके आंसर्स हैं। अब हम इसी पार्ट को हम करेंगे two seventy degree minus theta से करेंगे। तो चलिए अब हम सारे ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज को हम टू सेवेंटी माइनस थीटा के फॉर्मेट से निकालेंगे। तो आप ये लोग यहां पर देख रहे हैं जो एंगल है वो आपका टू हंड्रेड टेन डिग्री है। तो अगर मैं साइन टू हंड्रेड टेन डिग्री निकालूंगा तो मैं इसे लिखूंगा sine two seventy degree minus sixty degree. तो साइन इसे बच्चों मैं लिख सकता हूं ninety degree into three minus sixty degree. और मैंने आपको बताया था, कंसेप्ट के थोड़ा पहले बताया था कि जब नाइंटी का मल्टीप्लायर अगर ऑड नंबर हो तो कन्वर्जन होता है। ठीक, तो साइन जो है आपका वो क्या होगा, वो आपका कॉस में कन्वर्ट होगा। और हमें ध्यान रहे, ये तो मैं पहले ही बता चुका हूं कि ये थर्ड क्वाड्रेंट में है, तो क्या होगा, टेन और कॉट पॉजिटिव होगा। तो यहां पर क्या हो जाएगा, यहां पर आपका साइन का कॉस हो जाएगा, ये आपका माइनस कॉस सिक्सटी डिग्री, तो ये आपका क्या हो जाएगा, माइनस वन अपॉन टू। ये बेसिकली आपका एक आंसर है। और इसी तरीके से cos two hundred and ten degree, तो मैं क्या करूंगा इसे, ये आपका cos two seventy degree minus sixty degree, तो ये आपका cos ninety degree into three minus sixty degree, तो नाइंटी डिग्री इंटू थ्री ये आपका क्या हो जाएगा, माइनस साइन में चला जाएगा, तो ये आपका माइनस साइन सिक्सटी डिग्री, तो माइनस साइन सिक्सटी डिग्री ये आपका क्या हो जाएगा, minus root three by two हो जाएगा, और ये भी आपका एक आंसर है। अब देखिए मैं बात करूंगा साइन कॉस टेन की बात करूंगा, तो tan two hundred and ten degree, तो ये आपका क्या हो जाएगा, tan two seventy degree minus sixty degree, तो ये आपका हो जाएगा tan ninety into three minus sixty degree, तो टेन से कन्वर्ट हो जाएगा ये किसमें, कॉट में, तो ये आपका क्या हो जाएगा, कॉट सिक्सटी डिग्री, माइनस नहीं आएगा, ध्यान रखिए टेन और कॉट थर्ड क्वाड्रेंट में आपके पॉजिटिव होते हैं, तो ये आपका क्या हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा वन अपॉन रूट थ्री, और बेसिकली ये आपका आंसर है। और tan sorry cot two hundred ten degree, तो ये आपका क्या हो जाएगा cot two seventy degree minus sixty degree, तो ये आपका क्या हो जाएगा cot ninety into three minus sixty degree, तो ये आपका क्या हो जाएगा कॉट, ये आपका क्या हो जाएगा, क्योंकि ये आपका ऑड नंबर है तो कॉट से टेन में हम जाएंगे तो ये आपका हो जाएगा tan sixty degree, positive tan sixty degree, तो ये आपका क्या हो जाएगा रूट थ्री। तो ये आपका आंसर है। अब देखिए, अब हम लोग बात करेंगे सेक, ठीक है, सेक two hundred ten degree. तो सेक two hundred ten degree मैं इसे लिखूंगा sec two seventy degree minus sixty degree, और ये आपका हो जाएगा sec ninety degree into three minus sixty degree. तो ये आपका क्या हो जाएगा sec ninety into three minus sixty, तो सेक का क्या हो जाएगा, सेक आपका कन्वर्ट हो जाएगा कॉसेक में, ठीक है, क्योंकि ये आपका ये आपका ऑड नंबर है तो सेक से कॉसेक में हम जाएंगे, तो ये आपका हो जाएगा माइनस कॉसेक सिक्सटी डिग्री, तो ये आपका क्या हो जाएगा minus two upon root three, ठीक है। और इसी तरीके से लास्ट है आपका cosec, cosec two hundred ten degree, तो ये आपका क्या हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा कॉसेक, ये आपका हो जाएगा two seventy degree minus sixty degree, और ये आपका हो जाएगा कॉसेक, ये आपका ninety into three minus sixty, तो ये आपका क्या हो जाएगा, ये आपका cosec ninety into three minus sixty, तो ये आपका किस में कन्वर्ट हो जाएगा, कॉसेक से हो जाएगा आपका सेक में, तो ये आपका हो जाएगा माइनस सेक सिक्सटी डिग्री, तो माइनस सेक थीटा ये आपका क्या हो जाएगा माइनस सेक सिक्सटी, ये आपका हो जाएगा माइनस टू हो जाएगा। तो इस तरीके से हम करते हैं। अब देखिए, अब जो भी आपका कॉन्सेप्ट था, जो आपका एक सौ अस्सी प्लस थीटा और दो सौ सत्तर माइनस थीटा था, वो हम लोगों ने पढ़ लिया। अब देखिए बात आती है कि अगर एंगल, अगर क्वेश्चन में एंगल अगर तीन सौ साठ डिग्री से ज्यादा दिया हुआ है तो उस टाइप की प्रॉब्लम्स को हम कैसे हैंडल करते हैं, तो उसके लिए तरीका आपका वही होता है ninety into n plus minus theta, यही आपका एक मेथड आपका होता है। तो उसी क्वेश्चन से हम एक दो क्वेश्चन और करके देखेंगे, लेकिन उसमें सारे ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज नहीं निकालेंगे, कुछ हम निकालेंगे, उसके बाद हम लोग फर्दर अपनी एक्सरसाइज की तरफ प्रोसीड हम लोग कर सकते हैं। तो इतना आप लोग पहले नोट डाउन कर लीजिए इसको।
तो अब देखिए इसी में हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो हमें साइन सेवन सिक्सटी फाइव डिग्री की वैल्यू हमको चाहिए, तो मैं इसे क्या लिख सकता हूं, ये आपका है फर्स्ट पार्ट जो है आपका साइन सेवन सिक्सटी फाइव degree. अब इसमें मैं क्या करूं, साइन और ये आपका नाइंटी डिग्री इंटू एट, ये आपका क्या हो जाएगा, ये आपका सेवन ट्वेंटी हो जाएगा। और जो हमारा टू साइकिल क्या हो जाएंगे, कंप्लीट हो जाएंगे, जो आपका थ्री सिक्सटी इंटू टू, यानी कि अगर अगर हम मान लीजिए इस पॉइंट से इस पॉइंट तक अगर हम दो राउंड ले लेते हैं तो हमें क्या मिल जाएगा, सेवन ट्वेंटी डिग्री मिल जाएगा। अब सबसे पहली बात हमें यह देखना है कि सेवन सिक्सटी फाइव डिग्री कहां पर होगा। तो देखिए यहां से एक बार घूम के आएंगे तो आपका थ्री सिक्सटी डिग्री होगा, बट यहां से एक बार और घूम के आएंगे तो आपका फिर से थ्री सिक्सटी डिग्री ऐड हो जाएगा, तो ये कितना हो जाएगा, सेवन ट्वेंटी डिग्री। और जब हम इसमें यानी कि फर्स्ट क्वाड्रेंट में जब हम थोड़ा आगे बढ़ेंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, सेवन सिक्सटी फाइव डिग्री। तो जो आपका सेवन सिक्सटी फाइव डिग्री है वो आपका कहां होगा, वो आपका फर्स्ट क्वाड्रेंट में होगा। तो ये आपका ninety degree into eight plus forty five degree, तो sine ninety degree into eight. आप लोग यहां पर देख पा रहे हैं कि यहां पर एक इवन नंबर है, तो इवन नंबर है तो साइन से हम कोई कन्वर् कन्वर्जन नहीं करेंगे, तो साइन है हमारा तो साइन ही रहेगा। तो ये आपका क्या हो जाएगा, साइन फोर्टी फाइव डिग्री, तो ये आपका हो जाएगा वन बाई रूट टू, ठीक है। और बच्चों दूसरा जो हमारा है वो है आपका tan two five eight zero degree. इसकी वैल्यू अगर हमें निकालनी है तो मैं आपको बता दूं, देखिए आपका three sixty degree into seven, ये आपका कितना हो जाएगा सेवन जीरो जीरो और सेवन सिक्स जा टू और कैरी आपका लगेगा फोर, तो सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन और ट्वेंटी वन में फोर ऐड करेंगे कितना हो जाएगा ट्वेंटी फाइव, तो ये आपका हो जाएगा two five two zero degree. But अगर हम इसमें सिक्सटी डिग्री और ऐड करेंगे तो हमें क्या मिल जाएगा टू फाइव एट जीरो। इस तरीके से हम क्वेश्चंस को हैंडल करते हैं। तो ये आपका क्या हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा टेन, और इसे बच्चों मैं लिख सकता हूं three sixty degree into seven plus sixty degree, और ये आपका हो जाएगा टेन, और बच्चों थ्री सिक्सटी डिग्री को मैं लिख सकता हूं नाइंटी into four into seven plus sixty degree. तो ये आप देख रहे हैं कि ये आपका टेन, ये आपका कितना हो जाएगा, ये आपका ninety degree into twenty eight plus sixty. तो आप लोग यहां पर देख रहे हैं कि ट्वेंटी एट क्या है, ट्वेंटी एट एक इवन नंबर है, तो इवन नंबर है तो टेन का टेन ही बना रहेगा, तो ये हो जाएगा आपका टेन सिक्सटी डिग्री। तो टेन सिक्सटी डिग्री होगा तो इसकी वैल्यू बच्चों मिलेगी हमें रूट थ्री। तो चलिए बच्चों, जो आपका आखिरी पार्ट थ्री है उसको अगर हम ध्यान से देखें तो ये आपका है कॉस सिक्स सेवेंटी फाइव degree. तो बच्चों मैं इसे लिख सकता हूं कॉस, और मैं इसे नाइंटी डिग्री के मल्टीप्लाई मल्टीपल से करूंगा तो ये आपका नाइंटी इंटू सेवन आपका होता है सिक्स थर्टी, और सिक्स थर्टी में अगर फोर्टी फाइव डिग्री अगर ऐड करूंगा तो ये आपका कितना हो जाएगा सिक्स सेवेंटी फाइव डिग्री। तो ये आपका ninety into seven plus forty five degree. और ये देखिए आप यहां पर आप देख रहे हैं कि ये आपका ऑड नंबर है, तो ऑड नंबर है तो अगर सेवन यहां पर है तो कॉस का हम साइन कन्वर्ट करेंगे तो कॉस का आपका हो जाएगा साइन, तो साइन पैंतालीस डिग्री, तो साइन पैंतालीस आपको मिल जाएगा वन अपॉन रूट टू। तो जो भी कंसेप्ट था आपका आपका एक्सरसाइज को लेकर के, जो आपकी जो आपकी सेकेंड एक्सरसाइज है वो आपकी कंप्लीट हो चुकी है। उसके बाद आपका सिलेबस भी आप लोगों का रिड्यूस हुआ है, आपका टू थाउजेंड ट्वेंटी का जो आपका क्लास इलेवन का सिलेबस है तो वो रिड्यूस हुआ है, तो उसके अकॉर्डिंग मैंने उसका ये कॉन्सेप्ट वीडियो बनाया है और ये आप लोगों के लिए पर्याप्त है। इसके बाद आप लोग का जो भी सिलेबस है, जो भी आपके क्वेश्चंस आने वाले हैं आपके जो एग्जाम में आएंगे, तो वो आप लोग इससे कर सकते हैं इस कॉन्सेप्ट को सीख करके। और मैं आपको बता दूं कि डोमेन रेंज जो है आपका वो इस साल आपके सिलेबस में आपका नहीं है, तो उसका वीडियो हमने नहीं बनाया है अभी। और ज्यादातर जो क्वेश्चंस हैं वो हमने आपके डिग्री में सॉल्व कर रखे हैं, तो डिग्री में सॉल्व किए हैं। अगर हम इन्हें पाई में भी अगर सॉल्व करना चाहें तो पाई के टर्म्स में भी हम सॉल्व कर सकते हैं, नहीं तो अगर आपके क्वेश्चन में अगर पाई का टर्म दिया हुआ है तो पाई की वैल्यू एक सौ अस्सी डिग्री रख करके आप उसे डिग्री में कन्वर्ट कर सकते हैं, और डिग्री में कन्वर्ट करके भी सॉल्व करेंगे तब भी आपको यही आपको सॉल्यूशन देना होगा, उसके लिए अलग से घबराने की जरूरत नहीं है। अब हम लोग एक्सरसाइज की तरफ प्रोसीड करते हैं।